हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको भी IPPB mobile app में वेरिफिकेशन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इस टॉपिक पर पहले भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, लेकिन उससे भी कई लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही थी और मेरे को दो सेटिंग बाद में कुछ ऐसी पता चली जिससे कि लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ही देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैं अपने IPPB mobile app को ओपन कर रहा हूँ और इसको ओपन करने के बाद जो भी परमिशन है वो परमिशन आप अलाउ कर दीजिए और यहाँ पर लॉगिन नाउ। और यहाँ पर मेरे मोबाइल में एक ही सिम है। अगर आपके दो सिम होंगे तो आप अपना बैंक रजिस्टर सिम यहाँ पर चूज़ कर लेना और उसके बाद ये बॉक्स पर टिक करके स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन पर आप क्लिक कर देना। और यहाँ पर किसी को इंसर्ट सिम की भी प्रॉब्लम आ जाती है, उस प्रॉब्लम को भी आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पर अपना बैंक रजिस्टर सिम चूज़ करके स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन पर आप क्लिक कर दीजिए। और ये देखिए, यहाँ पर ही हमको प्रॉब्लम आ जाएगी कि ये हमारी जो प्रॉब्लम है यहाँ पर ही आ जाएगी, ये हमारा मोबाइल नंबर ही वेरीफाई यहाँ पर नहीं होगा। और इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसके लिए आप अपने इस ऐप से बाहर हो जाइए और यहाँ पर अपने मैसेज ऐप को खोल लीजिए। और ये देखिए, जब भी आप वहाँ पर अपनी वेरिफिकेशन करते हैं तो आपको वहाँ पर एक मैसेज आता है। ये देखिए, यहाँ पर मैसेज ऐप में वो मैसेज शो करेगा आपके और यहाँ पर ये मैसेज फेल्ड या रीट्राई दिखाएगा। इसी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और जिनका ये मैसेज सेंड भी हो रहा है उनको तभी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो उनको मैं बताऊंगा कि वो अपनी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और जिनको ये मैसेज ही नहीं आ रहा उनको भी मैं बताऊंगा कि उनको ये मैसेज कैसे आएगा और वो अपनी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि जिनको ये मैसेज आ रहा है और उनका मैसेज ये सेंड भी हो रहा है और वो अपनी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा, वो स्टेप्स आप फॉलो कर लीजिए, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपके पास रेडमी या एम आई का मोबाइल है तो आप अपने मोबाइल में एक ऐप को देखिए, ये देखिए एक सिक्योरिटी ऐप होता है, इसके कारण भी प्रॉब्लम आ जाती है। आप जैसे ही इस सिक्योरिटी ऐप को ओपन करेंगे आपको एग्री और डिसएग्री दो ऑप्शन आएंगे। आप एग्री पर क्लिक कर देना, उसके बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपके पास वीवो का मोबाइल है तो आप अपने वीवो के मोबाइल में ये एक सेटिंग होती है, मैसेज ऐप को खोल लीजिए अपने और यहाँ पर ये थ्री डॉट पर क्लिक कीजिए। ये थ्री डॉट पर क्लिक करके आप अपने मैसेज की सेटिंग में चले जाइए।
और ये देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है वेरिफिकेशन कोड प्रोटेक्शन। अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन ऑन है तो आप इसको ऑफ कर दीजिए। उसके बाद आप ट्राई करके देखिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं हो रही तो आप अब क्या कीजिए, प्ले स्टोर से एक मैसेज ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। किसी भी मैसेज ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए और मैसेज ऐप को डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप मैसेज ऐप को ओपन करेंगे, आप इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट कर दीजिए। जो भी मैसेज ऐप आपने डाउनलोड किया है उसको चूज़ करके ये नीचे सेट एज डिफ़ॉल्ट ऐप कर दीजिए, सेट एज डिफ़ॉल्ट, और आपके सभी मैसेज ऐप मैसेज इसी ऐप में आ जाएंगे। और इसके बाद आप ट्राई करके देख सकते हैं। अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद आप अपने इस मैसेज ऐप को डिलीट भी कर सकते हैं। और अगर आपका ये मैसेज सेंड नहीं हो रहा तो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपका ये मैसेज क्यों नहीं सेंड हो रहा और आप अपनी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जिस भी मोबाइल नंबर से आप IPPB mobile app को लॉगिन कर रहे हैं उस मोबाइल नंबर पर आपका अनलिमिटेड वाला रिचार्ज होना चाहिए। उस मोबाइल नंबर पर आपका वो रिचार्ज होना चाहिए जिसमें कि आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सर्विस मिलती हो। आपका वो वाला रिचार्ज उस मोबाइल नंबर पर होना चाहिए। अपने मोबाइल में ये सेटिंग भी ज़रूर चेक कर लेना। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है आपके मोबाइल में एसएमएस सेंटर नंबर के कारण। अगर आपके मोबाइल में ये एसएमएस सेंटर नंबर सही से अपडेट नहीं होगा तब भी आपका मैसेज सेंड नहीं होगा। और ये एसएमएस सेंटर नंबर क्या है, इसको अपने मोबाइल में कैसे चेक कर सकते हैं और कैसे अपडेट कर सकते हैं, इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो वीडियो देखकर आप अपने मोबाइल में एसएमएस सेंटर नंबर को चेक कर लेना और उसको सही से अपडेट कर लेना। और उसके बाद आप अपने IPPB app को लॉन्ग क्लिक करना और यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर जाकर आप इसका स्टोरेज में जाकर इसका क्लियर डाटा कर देना। और अगर आपको ये क्लियर डाटा का ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिल रहा तो आप अपने इस ऐप को डिलीट करके दोबारा से इंस्टॉल कर लेना। इससे क्या होगा, आपका ऐप ये नया हो जाएगा फिर से। और अभी आप अपने इस ऐप को ओपन मत करना। इसके बाद आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट या रिबूट कर देना। और मोबाइल को रिबूट या रीस्टार्ट करने के बाद आप अपने IPPB mobile app को ओपन करना। ये मैं ओपन कर रहा हूँ यहाँ पर।
और यहाँ पर लॉगिन नाउ और यहाँ पर बॉक्स पर टिक कर कर ये स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन, ये देखिए ये मेरे को अब वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, यहाँ पर मेरी वेरिफिकेशन हो जाएगी। ये मैं दिखा भी देता हूँ आपको। और ये देखिए मेरी वेरिफिकेशन हो गई है। इस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।